नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। आज हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग में जो भर्ती आई है Assistant Engineer की, उसके बारे में आज हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Employments Point चैनल को और पाइए गवर्नमेंट जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें।
तो साथ ही विज्ञप्ति जारी की है Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग ने, और आपके जो भी भर्ती एग्जाम होगा वो Shimla में आयोजित कराया जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। लास्ट डेट है पाँच जनवरी। पाँच जनवरी तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जो रिजर्वेशन का लाभ है वो Himachal Pradesh के निवासियों को दिया जाएगा। जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो जनरल कैटेगरी में अप्लाई करेंगे। और जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा एज के रिगार्डिंग, बाकी अपने डिग्री के सभी सेमेस्टर्स के सभी ईयर्स के मार्कशीट और अपना प्रोविजनल सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। इसके अलावा अगर आप S S T, O B C, E W S हैं या फिर एक्स सर्विसमैन हैं Himachal Pradesh के, तो अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। इसके अलावा जो रिजर्वेशन का लाभ ले रहे हैं S S T, O B C के हिमाचल का, उनको Himachal Pradesh का बोनाफाइड होने का सर्टिफिकेट देना होगा, यानी उनको मूल निवास प्रमाण पत्र जमा कराना होगा, तभी उनको आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। Other state candidate general category में अप्लाई करेंगे। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस की। एप्लीकेशन फीस जनरल कैटेगरी के लिए साथ ही अदर स्टेट कैटेगरी के लिए है चार सौ रुपये, यानी Himachal Pradesh के जनरल कैटेगरी कैंडिडेट साथ ही अदर स्टेट कैंडिडेट जो हैं वो चार सौ रुपये फीस जमा कराएंगे। रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट सौ रुपये और Himachal Pradesh के एक्स सर्विसमैन को कोई भी फी पे नहीं करनी है। अब बात कर लेते हैं वैकेंसी की। वैकेंसी आई है Public Works Department यानी PWD में Assistant Engineer सिविल की आपकी भर्ती आई हुई है। 24 वैकेंसी है और आपको शुरुआत में fix पे मिलेगी सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास रुपये महीने, उसके बाद आपको रेगुलर किया जाएगा। अगर हम बात करें एसेंशियल क्वालिफिकेशन की तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए Civil Engineering में, बी बीटेक आप होनी चाहिए, या फिर आपने ए एम आई कर रखा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है कि आपको Himachal Pradesh के कस्टम्स, मैनर्स, डायलेक्ट्स की जानकारी हो और आप वहाँ की विषम परिस्थितियों में काम कर सकें। बात कर लेते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट अट्ठाईस से लेकर पैंतालीस साल और जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको भी अट्ठाईस से लेकर पैंतालीस साल की क्राइटेरिया माना होगा। जो Himachal Pradesh के निवासी हैं उनको पाँच साल की छूट दी जाएगी अगर वो S S T, O B C वाले हैं तो। एज की कैलकुलेशन एक जनवरी दो हज़ार बीस को की जाएगी। अब बात कर लेते हैं आवेदन करने की। एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन। आप, आप W W W dot H P P S C dot H P dot G O V dot in slash H P P S C पर क्लिक करके वहां से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लें। एग्जाम सेंटर के बारे में आपको पहले ही बता चुके हैं, जो भी एग्जाम सेंटर है आपका वो Shimla रखा गया है एग्जाम के लिए, पर्सनल टेस्ट के लिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन में आपका पहले स्क्रीनिंग प्री एग्जाम होगा, उसके बाद होगा आपका पर्सनैलिटी टेस्ट। प्री एग्जाम में पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग आपकी रहने वाली है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आपके आएंगे, जिसमें से एट्टी क्वेश्चन होंगे आपके Civil Engineering के, वहीं टेन क्वेश्चन होंगे जीके ऑफ Himachal Pradesh, ten question होंगे GK of national international affairs. दो घंटे का आपका पेपर आएगा। इसमें क्वालिफाई होने के बाद कैंडिडेट को एक बाई चार के रेशियो में इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अगर मिनिमम कट ऑफ की बात करें तो जो कैंडिडेट प्री एग्जाम में अपीयर होंगे उनमें जनरल कैटेगरी कैंडिडेट को पच्चीस परसेंट, वही रिजर्व कैटेगरी को ट्वेंटी परसेंट मार्क्स लाने होंगे उसके बाद ही उनको सेलेक्ट माना जाएगा। जो इंटरव्यू होगा वो आपका 100 नंबर का रहने वाला है, यानी पर्सनैलिटी टेस्ट आपका 100 मार्क्स का रहेगा। इसमें जनरल वालों को 45, वहीं रिजर्व कैटेगरी वालों को 35 मार्क्स लाने होंगे, उसके बाद ही उनको, और फाइनल सिलेक्शन जो होगा वो आपका इंटरव्यू के बेस पर रहने वाला है। तो साथ ही ये थी जानकारी Himachal Pradesh public service commission AEN exam 2020 के बारे में हमने आपको बताया। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी आपको सरल भाषा में। धन्यवाद।